Welcome है आप सभी नए और पुराने दोस्तों का Sushma's Kitchen में। आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर का गोदला। ये देखिए, यहाँ पर मैंने मटर को हल्का बॉयल कर लिया है और यहाँ पर आलू को भी मैंने काट लिया है और हल्का बॉयल कर लिया है। पूरा इसे बॉयल नहीं करेंगे। कढ़ाई में तेल गर्म करने के लिए मैंने दे दिया था। तेल गर्म हो गई है। अब वो आलू को मैं इसमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करूँगी। ये देखिए, मैंने आलू को दे दिया है। आलू जब तक इधर बॉयल्ड हो रही है, तब तक मैंने मटर को दरदरा पीस लिया है। पूरा पेस्ट नहीं बनाया। ये देखिए, इस तरह से गोदला के लिए मटर को दरदरा पीस लिया है। और इधर देखिए, आलू भी गोल्डन ब्राउन हो गई है। ये देखिए, आलू गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब मैं इसे निकाल लूँगी। मैंने आलू को अब निकाल लिया है और फिर से कढ़ाई में तेल गर्म करने के लिए डाल दिया है। तेल भी गर्म हो गई है और यहाँ पर मैंने जीरा, तेज़पत्ता और और लाल मिर्च का फ़ोरन लगा दिया है। उसके बाद थोड़ी सी प्याज को मही मही काट कर उसमें डाल दिया है और गोल्डन ब्राउन होने तक उसे फ्राई किया है। और ये देखिए, यहाँ पर प्याज, अदरक, लहसुन, मिर्चा का जो पेस्ट मैंने तैयार किया था वो अब मैं इसमें डाल दूँगी और इसे भूनूँगी। मसाला को भूनने से ही टेस्ट आता है। ये देखिए, अब मैं इसे भूनूँगी। थोड़ा सा जो बाकी था उसमें मैंने मिक्सी का जार में मैंने पानी डाल के वो पानी भी इसमें डाल दिया है। और जब तक इसे भूनेंगे कि मसाला कढ़ाई छोड़ने लगे या मसाला में से जब तेल छोड़ने लगे तब आप समझ जाइएगा कि ये देखिए मसाला में से तेल छोड़ने लगी है। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक और हल्दी डाल के मिला दे रही हूँ। ये देखिए, मैंने नमक और हल्दी दे के मिला दिया है। देखिए कितना अच्छा से भुन गई है। उसके बाद मैंने इसमें कटा हुआ टमाटर भी डाल दिया है। अब मैं इसे फिर मिला दे रही हूँ। थोड़ी देर भुनने के बाद इसमें मैं एक चम्मच जीरा, रोस्टेड जीरा पाउडर मैं इसमें डाल रही हूँ और एक चम्मच रोस्टेड धनिया पाउडर। सबको मैंने घर में ही तैयार किया है। रोस्ट करके गोटा मसाला को पाउडर बना के डालने से सब्ज़ी में बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है। ये देखिए, मुझे मसाला थोड़ा कम लगा, मैंने इसमें थोड़ा सा और जीरा पाउडर डाल दिया। अब मैं इसे मिला दे रही हूँ।
अच्छे तरीके से मैंने इसे मिला दिया है। ये देखिए, टोमेटो भी अब गल गई है। अब मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दूँगी। और आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हो तो तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिएगा। यहाँ पर मैंने कलर के लिए वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर दे दिया है। मसाला का रंग देखिए कितना अच्छा आ रहा है। और उसके बाद मटर जो मैंने क्रश करके रखा था वो अब मैं इसमें मिला दे रही हूँ। और उसके बाद अब ये देखिए मसाला में मटर को मैं अब मिलाऊँगी। ये सब करते समय गैस का फ्लेम को एकदम कम रखिएगा, नहीं तो मटर और मसाला सब जल जाएँगे और स्वाद ख़राब हो जाएगा गोदला का। ये देखिए इस तरह से आप मिला लीजिएगा। ये देखिए मैंने इसमें मसाला और मटर को मिला दिया है और गरम पानी मैंने बगल में करके रखा था, उसे अब मैं इस गोदला में डाल दे रही हूँ। किसी भी सब्ज़ी में गरम पानी डालने से सब्ज़ी का कलर और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। अब मैं इसे मिला दूँगी और यहाँ पर मैंने ये देखिए आलू जो फ्राई करके रखा था वो भी इसमें डाल दिया है। ये देखिए मसाला बहुत ही अच्छे तरीके से मिल गई है। गोदला देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। अब मैं इसमें हाथों से क्रश करके कस्तूरी मेथी डाल दे रही हूँ। ये देखिए एक बॉयल आ गया है, तब मैं इसमें कस्तूरी मेथी डाल दे रही हूँ। अब इसे मिलाकर मैंने इसमें वन टीस्पून गरम मसाला डाल दी, दिया है। ये देखिए कस्तूरी मेथी डालने के बाद इस तरह से बॉयल आ जाएगा, तब आप वन टीस्पून गरम मसाला डाल दीजिएगा। और उसके बाद मैं इसे मिला दे रही हूँ। बहुत ही यकीन मानिए बहुत ही अच्छा लगता है। रोटी के साथ अगर आप खाएँ तो ग्रेवी कम रखिएगा और चावल के साथ खाइएगा तो ग्रेवी ज़्यादा रखिएगा। ये देखिए इसमें अब मैं कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दे रही हूँ और इसे डालकर मैंने मिला दिया है। ये देखिए गोदला बन के रेडी हो गया है और अब उतारते समय मैं इसमें वन टीस्पून घी डाल दे रही हूँ, जिससे और अच्छी गमक आ जाएगी गोदले में। ये देखिए घी डाल के मैंने इसे मिला दिया है। गोदला बन के रेडी हो गया है। अब मैं इसे सर्व करूँगी। अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.